Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग इस वीडियो में मई 2021 के best 100 MCQ current affairs को पढ़ने वाले हैं। आपका जनवरी का best 100 एमसीक्यू हो चुका है, फरवरी, मार्च, अप्रैल का हो चुका है, आज होने वाला है मई का। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इसीलिए सबको एग्जाम से पहले पढ़ कर जाना है। बेस्ट कंटेंट है ये, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना ये important session. First important question आपके स्क्रीन पर है, Who among the following has been appointed as new chairman of the board of Bajaj Auto? निम्नलिखित में से किसे बजाज ऑटो के बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? Any idea? Answer जो है आपको अगर आता है तो बहुत अच्छी बात है, रिवाइज करते चलना है आपको। तो नीरज बजाज, नीरज बजाज का नाम याद रख लेना है। नीरज बजाज जो हैं अपॉइंटेड हुए हैं new chairman of the board of Bajaj Auto के, नीरज बजाज। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर आपका टू क्या दिया हुआ है? Who has been recently appointed as the first woman commanding officer in BRO? हाल ही में BRO में पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? तो वैशाली हिवाश को जो है नियुक्त किया गया है। First women commanding officer in BRO क्या होगा? Vaishali Hiwase. Next question, question number three, which country has become the first country to allow driverless car on road? कौन सा देश सड़कों पर चालक रहित कारों की अनुमति देने वाला पहला देश बन गया है? ठीक है, ड्राइवरलेस कार है ये, कोई भी ड्राइवर नहीं होगा इसके अंदर। कौन सा वो देश है? तो यूके यहाँ पे राइट आंसर है, यूके। ठीक है, यूके यूनाइटेड किंगडम जो है राइट आंसर होगा यहाँ पर। Next, who has been reappointed as MD and CEO of Axis Bank? MD और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है एक्सिस बैंक में, और ये रीअपॉइंटेड हुए हैं, है ना। क्या होगा राइट आंसर? अमिताभ चौधरी जो है इनका नाम है, ठीक है, अमिताभ चौधरी ये रीअपॉइंटेड हुए हैं MD and CEO of Axis Bank. Next question, question number fifth, Rohit Sardana, इनका नाम आपने 110% सुना होगा, रोहित सरदाना। इनका क्या हुआ? निधन हो गया है। ये क्या थे? तो ये एक प्रख्यात टीवी जर्नलिस्ट थे, आज तक पे आते थे, पहले जी न्यूज़ पे थे, टीवी जर्नलिस्ट ये थे Rohit Sardana.
इंटरनेशनल लेबर डे, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस, ये हर साल किस दिन को मनाया जाता है? लेबर डे होता है फर्स्ट मई को। What is the rank of L I C in most valuable insurance brand globally? विश्व स्तर पर सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड में एल आई सी की रैंक क्या है? एल आई सी जो है कितने रैंक पर है ये अगर हम बात करें most valuable insurance brand globally तो ये टेंथ नंबर पे है। ठीक है, एल आई सी कितने नंबर पे है? टेंथ नंबर पे है। Next question number seven eight, world tuna day, विश्व टूना दिवस विश्व स्तर पर किस दिन को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है कब? सेकेंड मई को, याद रहेगा। When is world tuna day observed globally? Right answer क्या होगा? Second May. Who has been named as the fourth deputy governor of the Reserve Bank of India? भारतीय रिजर्व बैंक के चौथे डेप्यूटी गवर्नर के रूप में किसे नामित किया गया है? क्या होगा राइट आंसर? किसे नामित किया गया है? टीबी रविशंकर। ठीक है, टीबी रविशंकर इनका नाम है। Fourth deputy governor of the Reserve Bank of India कौन है? TB Ravishankar. Next, who has been awarded Japan's Order of the Rising Sun honour? Japan के Order of the Rising Sun सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया है? इनका नाम क्या है? श्यामला गणेश। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। श्यामला, श्यामला गणेश इनका नाम है, Shyamala Ganesh. Next, which of the following is the most valued Indian IT firm? निम्नलिखित में से कौन सबसे मूल्यवान भारतीय IT firm है? कौन सबसे मूल्यवान भारतीय IT firm है? अगर हम बात करें तो क्या होगा राइट आंसर? टीसीएस। टीसीएस नाम याद रहना चाहिए आपको। Most valued Indian IT firm कौन है? TCS. Next, Portuguese Grand Prix जो है ये किसने जीत लिया है? निम्नलिखित में से किसने पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स 2021 जीता है? तो लुइस हैमिल्टन ने जीता है, है ना, लुइस हैमिल्टन हो जाएगा यहाँ पे right answer. Next, World Press Freedom Day 2021 का थीम क्या था? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2021 का थीम, तो क्या होगा? Information as a public good. Information as a public good ये थीम था वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2021 का। Who has been appointed as the managing director of Kotak Mahindra Life Insurance Company Limited? Kotak Mahindra Life Insurance Company Limited के प्रबंध निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो कौन है, उनका नाम क्या है? तो क्या नाम होगा उनका? महेश बाला सुब्रमण्यम जो है ये इनका नाम है। ये जो है मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं Kotak Mahindra Life Insurance Company Limited के, महेश बाला सुब्रमण्यम इनका नाम है, महेश बाला सुब्रमण्यम। नेक्स्ट है असम की पहली महिला आईएएस अधिकारी जिनका निधन हो गया, उनका नाम क्या है? Dash is the first female IAS officer from Assam passed away. उनका नाम है पारुल देवी दास। पारुल देवी दास जो है इनका नाम है Parul Devi Das. Next, who among the following has been appointed as acting chairperson of the National Human Right Commission? National Human Right Commission यहाँ पे दिया हुआ है, इसके चेयरपर्सन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एक्टिंग चेयरपर्सन क्या हो जाएगा? प्रफुल्ल चंद्र पंत इनका नाम है, प्रफुल्ल चंद्र पंत, है ना। ये जो है अपॉइंटेड हुए हैं as acting chairperson of the National Human Right Commission. Next, World Asthma Day, विश्व अस्थमा दिवस ये कब मनाया जाता है? वर्ल्ड अस्थमा डे ये क्या हो जाएगा? First Tuesday of May, मई का जो पहला मंगलवार आएगा उसी दिन जो है वर्ल्ड अस्थमा डे ऑब्जर्व होता है, मनाया जाता है। Next, Mark Selby has recently became the first world champion for the fourth time. He is associated with which sports event? Mark Selby हाल ही में चौथी बार वर्ल्ड चैंपियन बने हैं, लगातार जो है ये चौथी बार वर्ल्ड चैंपियन बने हैं। वह किस खेल आयोजन से जुड़े हैं, ये किस खेल से संबंधित हैं? तो स्नूकर हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। मार्क सेल्बी, इनका नाम याद रखना है, मार्क सेल्बी, स्नूकर जो है राइट आंसर है। Next, who has been nominated as athlete ambassador for the International Olympic Committee IOC Believe in Sport campaigning from India? Bharat की ओर से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के, ठीक है, बिलीव इन सपोर्ट अभियान के लिए एथलीट एम्बेसडर के रूप में किसे नामित किया गया है? इनका नाम है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु को नामित किया गया है।
फॉर्मर श्रीलंकन प्लेयर और coach has been banned from, from all cricket for 6 years. Sri Lanka के पूर्व खिलाड़ी रह चुके हैं, ये कोच रह चुके हैं, जिनको क्या हुआ है, 6 साल के लिए सभी क्रिकेट से प्रतिबंधित कर दिया गया है। अब वो सभी क्रिकेट फॉर्मेट से जो है इनको प्रतिबंधित कर दिया गया, बैन कर दिया गया है। इनका नाम क्या है? नुवान जोएशा जो है इनका नाम है, Nuwan Zoysa. Next, dash has been named as the 2021 lottery, uh, laureates of the UNESCO, ठीक है, Guillermo Cano world press freedom prize. चलिए, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, किसको जो है यूनेस्को गिलमो, अ, Guillermo Cano world press freedom prize के 2021 पुरस्कार, अ, पुरस्कार विजेता के रूप में नामित किया गया है। इनका नाम क्या है? मारिया रेसा जो है इनका नाम है, Maria Ressa. Next question, Mamata Banerjee has sworn in as the West Bengal chief minister for dash times. तो ममता बनर्जी ने जो है कितने भी बार जो है पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है ममता दीदी। राइट आंसर हो जाएगा तीसरी बार, थर्ड टाइम्स राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the world longest pedestrian suspension bridge named Arouca was opened in. कहाँ पर ये ओपेंड हुआ है? अरोका नामक दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री निलंबन पुल डैश में खोला गया है। राइट आंसर क्या होगा? पुर्तगाल में खोला गया है। Portugal is the right answer. Next, name the Mahatma Gandhi former personal secretary was passed away recently. Mahatma Gandhi के पूर्व निजी सचिव का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। इनका हाल ही में निधन हो गया है। इनका नाम क्या है? इनका नाम है वी कल्याणम। वी कल्याणम इनका नाम है। ये काफ़ी कल्याण वाला काम भी किए हैं। ये महात्मा गांधी के पूर्व निजी सचिव थे। क्या नाम है? V Kalyanam. Next, who will be honoured with the Icon Award at the 2021 Billboard Music Award? 2021 Billboard Music Award में आइकन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? इनका नाम क्या है? पिंक। ठीक है, पिंक जो हो जाएगा यहाँ पर right answer. Next, who is the present chief minister of Tamil Nadu? Tamil Nadu के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन हैं? इनका नाम है एम के स्टालिन। याद एकदम रखना है, एम के स्टालिन जो है इनका नाम है। प्रेजेंट टाइम पे ये चीफ मिनिस्टर हैं तमिलनाडु के। द बेंच, इस बुक के ऑथर कौन है? Who is the author of children's book the bench? बाल पुस्तक द बेंच के लेखक कौन हैं? इनका नाम है मेघन मार्कल। मेघन मार्कल जो है इनका नाम है children's book the bench. World athletes day ये किस दिन को मनाया जाता है? World athletes day राइट आंसर क्या होगा? फिफ्थ मई। फिफ्थ मई को जो है विश्व एथलीट दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the director of the Indian Institute of Rice Research? भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान के निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो कौन है, किसे नियुक्त किया गया है? तो आर एम सुंदरम को नियुक्त किया गया है। आर एम सुंदरम हो जाएगा यहाँ पर correct answer, R M Sundaram. Next है, who among the following participated in G twenty tourism minister virtual meeting held on fourth May 2021? निम्नलिखित में से जो है किसने किसने 4 मई 2021 को आयोजित जी ट्वेंटी पर्यटन मंत्रियों का आभासी बैठक में भाग लिया? उनका नाम था प्रहलाद सिंह पटेल, इनका नाम है प्रहलाद सिंह पटेल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने पुडुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? किसने शपथ लिया है? ठीक है, तो उनका नाम क्या है? एन रंगास्वामी इनका नाम है, N Rangaswamy. Next, world migratory bird day ये किस दिन ऑब्जर्व होता है? विश्व पर्यावासी पक्षी दिवस ये होता है एट्थ मई को, याद रखेंगे एट्थ मई हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट, थीम क्या था? World Red Cross and Red Crescent Day, इसका थीम क्या था? वर्ल्ड रेड क्रॉस डे का थीम था अनस्टॉपेबल। अनस्टॉपेबल जो है ये थीम था। Next question, World Red Cross Day जो है ये किस दिन ऑब्जर्व होता है? वर्ल्ड रेड क्रॉस डे जिसका थीम था अनस्टॉपेबल, और इसका ये किस दिन को होता है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे? तो एट मई को, आठ मई होगा यहाँ पर right answer, eighth May. World migratory bird day 2021 का थीम क्या था? वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे का थीम था sing fly soar like a bird. Next, recently who scaled Mount Everest for twenty fifth times? हाल ही में किसने 25वीं बार माउंट एवरेस्ट फतह किया? उनका नाम क्या है? कामी रीता इनका नाम है, है ना, कामी रीता। ये जो है 25वीं बार माउंट एवरेस्ट पर फतह किया है इन्होंने। नेक्स्ट, असम के चीफ मिनिस्टर के रूप में किसने शपथ लिया है? असम के चीफ मिनिस्टर, अभी कुछ कुछ जो हैं चीफ मिनिस्टर लोग अपॉइंट हुए हैं, नए बने हैं, तो ये याद कर लेना है। तो असम के फिफ्टीन चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं, उनका नाम क्या है? हेमंत बिस्वा शर्मा, है ना। राइट आंसर क्या होगा? Option number D.
एच बी शर्मा जो है बने हैं। Next, PM Modi has participated in the European Council meeting. Which country hosted the India European Union leader meeting in 2021? तो कौन सा कंट्री होस्ट कर रहा है इसको? वो कंट्री का नाम है पोर्तुगल, ठीक है, पुर्तगाल नाम है। नेक्स्ट, 2021 का स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स ये किसने जीत लिया है? 2021 का स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? इनका नाम है लुइस हैमिल्टन, लुइस हैमिल्टन ने जीता है। Next, elephant in the womb का जो है हाथी, हाथी के गर्भ में पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। इनका नाम क्या है? काल्की कोचलिन जो है इनका नाम है, option number C. Next, sports पर sports women of the year ये किसको दिया गया है? लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के रूप में। Who has been named sports women of the year at the 2021 Laureus World Sports Award? ये किसे दिया गया है? तो नोआमी ओसाका को, है ना, नोआमी ओसाका हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, in tennis dash of Belarus has won the 2021 Madrid Open women single title. Tennis में बेलारूस के डैश ने 2021 मैड्रिड ओपन महिला एकल खिताब जीता है। इनका नाम क्या है? Aryna Sabalenka, option number C. Next, who among the who among these won the best actor award at the New York City International Film Festival? तो किसने जीत लिया है? New York City International Film Festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? इनका नाम है अनुपम खेर। इनको कौन नहीं जानता है, अनुपम खेर नाम है। Next, in the main category who won the 2021 Laureus Sportsman of the Year title? चलिए, तो वोमेन टाइटल तो नोआमी ओसाका ने जीत लिया है, मेन किसने जीता है? तो राफेल नडाल ने जीता है, Rafael Nadal. Next, doctor Tarek Qutubuddin recently became the first person of India origin to win the 15th Sheikh Zayed Book Award. Sheikh Zayed Book Award is considered the dash of the Arab world. तो डॉक्टर ताहिरा डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन जो है हाल ही में पंद्रहवां शेख जायद पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के पहले व्यक्ति बने हैं। शेख जायद बुक अवार्ड को अरब जगत का क्या माना जाता है? नोबेल प्राइज माना जाता है। नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज माना जाता है, ठीक है। Next, national technology day. National technology day ये कब होता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? एलेवेंथ मई को होता है national technology day. Next, who has been named the ICC men's player of the month for 2021 April 2021? Who has been named the ICC men's player of the month for April 2021? Babar Azam जो है इनका नाम है। Next, who among the following has been appointed as the national president of FICCI ladies organisation? निम्नलिखित में से किसे फिक्की महिला संगठन का राष्ट्रीय अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? राइट आंसर क्या होगा? उज्ज्वला सिंघानिया जो है इनका नाम है Ujjwala Singhania. Name the author of the book life in the clock tower valley. Life in the clock tower valley पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। इनका नाम क्या है? इनका नाम है शकूर रादर, रा, ठीक है। Next, reserve bank of India ने अपॉइंटेड किया है किसको एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में? भारतीय रिजर्व बैंक ने किसे जो है कार्यकारी निर्देशक के रूप में नियुक्त किया है? उनका नाम क्या है? जोस जे कटर, जोस जे कटूर इनका नाम है, ठीक है। नेक्स्ट है international nurse day. International nurse day ये किस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है? नर्स डे ये किया जाता है ट्वेल्थ मई को। क्या होगा? Twelfth May right answer. Next, who has been appointed as the CEO of the proposed National Asset Reconstruction Company Limited? तो किसे अपॉइंटेड किया गया है सीईओ के रूप में National Asset Reconstruction Company Limited के? राइट आंसर क्या होगा?
पद्मा कुमार एम नायर जो है इनका नाम है, Padma Kumar M Nair. Next, who among the following has been sworn in as the new administrator of NASA? निम्नलिखित में से किसने नासा के नए प्रशासक के रूप में शपथ ली है? न्यू एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ नासा किसने शपथ लिया है? बिल नेल्सन ने। बिल नेल्सन का नाम है Bill Nelson. Next, international nurse day का थीम क्या था? इंटरनेशनल नर्स डे का थीम क्या था? इसका थीम था nurses a voice to lead, a vision for future health care. Nurses a voice to lead, a vision for future health care जो है ये इंटरनेशनल नर्स डे का थीम था। Next, name the world's first intelligent ship set to navigate across the Atlantic. दुनिया के पहले बुद्धिमान जहाज का नाम बताइए जो अटलांटिक के उस पार नेविगेट करने के लिए तैयार है। उसका नाम है मे फ्लावर 400। क्या नाम है? मे, M A Y, May flower 400। ठीक है, मई फ्लावर 400 हो जाएगा। Next, in which of the following seas Indian and Indonesian navies have conducted passage exercise? निम्नलिखित में से किस समुद्र में, कौन सा वो समुद्र है जिसमें भारतीय और इंडोनेशियाई नौसेनाओं ने मार्ग अभ्यास किया है? वो है अरेबियन सी। अरेबियन सी हो जाएगा right answer. Next, Puducherry has achieved 100% tap water connection in rural areas under which mission? ठीक है, तो पुडुचेरी के, पुडुचेरी ने किस मिशन के तहत, वो कौन सा मिशन था जिसके तहत जितने भी ग्रामीण क्षेत्र हैं उनमें 100% नल का पानी कनेक्शन हासिल किया है? जल जीवन मिशन। ये जो जल जीवन मिशन था इसी के तहत 100% टैप वाटर कनेक्शन जो है रूरल एरियाज में पहुंचा दिया गया है। ग्रीन ऊर्जा अवार्ड, ये, ये जो है यहाँ पर क्या पूछा है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस संस्थान को, वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसको हरित ऊर्जा पुरस्कार यानी कि ग्रीन ऊर्जा अवार्ड दिया गया है? क्या होगा राइट आंसर? इरेडा है ना, इरेडा जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इरेडा को मिला है। नेक्स्ट, हाल ही में डैश ने लाइव वायर नामक एक all electronic motorcycle brand launch किया है। Recently Dash launched an all electric motorcycle brand called Live Wire. तो किसने किया है ये? राइट आंसर हो जाएगा हार्ले डेविडसन, मेरा फेवरेट बाइक हार्ले डेविडसन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next, who has been appointed as the chairman and managing director of Bharat Petroleum Corporation Limited? Bharat Petroleum Corporation Limited के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? तो अरुण कुमार सिन्हा को नियुक्त किया गया है। याद रखेंगे, अरुण कुमार सिन्हा, क्या नाम है? अरुण कुमार सिन्हा। नेक्स्ट, किसे जो है वर्ष 2021 का विश्व खाद्य पुरस्कार यानी कि वर्ल्ड फूड अवार्ड 2021 किसे दिया गया है? Who among the following has received the World Food Award of the year 2021? B, B answer होगा शकुंतला हरक सिंह थिलस्टार्ड, यहाँ पे नाम है इनका, ठीक है, शकुंतला हरक सिंह, बस याद रखिए आप। Next, who has been appointed as the head coach of Indian women's cricket team? भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर होगा रमेश पोवार, रमेश पोवार को नियुक्त किया गया है। Next, which of the following state police has launched a drive called Mission Hausla? निम्नलिखित में से किस राज्य की पुलिस ने मिशन हौसला नामक एक अभियान शुरू किया है? मिशन हौसला नामक एक अभियान शुरू किया है। राइट आंसर क्या होगा? उत्तराखंड। उत्तराखंड यहाँ पे राइट आंसर है। Next, who has been recently named COP 26 people's advocate? हाल ही में कोप 26 पीपुल्स एडवोकेट किसे नामित किया गया है? राइट आंसर क्या होगा? डेविड एटनबोरो को जो है यहाँ पर नामित किया गया है, David Attenborough. Next question, the International Day of Families ये किस दिन को ऑब्जर्व होता है? The International Day of Families is observed every year on fifteenth May, 15 मई को ऑब्जर्व होता है। और थीम देख लीजिए, थीम था इसका, the theme of International Day of Families 2021 is families and new technology. Families and new technology इसका थीम था। नेक्स्ट, किस फुटबॉल टीम ने 2020-21 प्रीमियर लीग चैंपियनशिप जीती थी?
ठीक है, तो किस फुटबॉल टीम ने 2020-21 प्रीमियर लीग चैंपियनशिप जीता, जीती है? वो है मैनचेस्टर सिटी। ठीक है, Manchester City won the 2020-21 Premier League championship. Next है, who among the following has topped the world's 50 greatest leader list for 2021 released by Fortune magazine. तो कौन है टॉप पोजीशन पे अगर हम बात करें वर्ल्ड्स 50 ग्रेटेस्ट लीडर लिस्ट की? राइट आंसर होगा यहाँ पर कौन सा आपका? जासिंडा आर्डेन जो है यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है International Day of Living Together in Peace. When is the International Day of Living Together in Peace is observed? ये किस दिन को होता है? ये होता है सिक्सटीन्थ मई को, 16 मई को। International Day of Living Together, याद ही रख लो, International Day of Living Together in Peace is observed on which date? Fifth, sixteenth May is the right answer. Sixteenth May हो जाएगा करेक्ट आंसर, 16 मई। क्या होगा? 16 मई राइट आंसर होगा। Next, name the newly elected chief executive officer of the footwear company Bata India. तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर क्या होने वाला है? Name the newly elected chief executive officer of the footwear company Bata India. Right answer होगा यहाँ पर गुंजन शाह, इनका नाम है Gunjan Shah. Next, who, uh, which country has successfully landed a spacecraft on Mars recently? तो सक्सेसफुली जो है landed a spacecraft on Mars, ये किस कंट्री ने करवाया है? राइट आंसर होगा चाइना। चाइना करेक्ट आंसर है। Next, name the cyclone that has hit Gujarat coast, Maharashtra, Goa etc recently. उस चक्रवात का नाम बताइए। ठीक है, उस साइक्लोन का नाम क्या था? तौकते जो है इसका नाम था, तौकाते। ठीक है, ये उसका नाम था तौकाते, जो साइक्लोन हिट किया था गुजरात कोस्ट में, महाराष्ट्र में, गोवा में, इन सभी जगह पे तौकाते। Next, Indian American dash has been appointed senior adviser to US President Joe Biden. भारतीय अमेरिकी डैश को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन का वरिष्ठ सलाहकार के रूप में नियुक्त किया है। उनका नाम क्या है? नीरा टंडन इनका नाम है, नीरा टंडन। रवीना टंडन नहीं, रवीना टंडन वो नहीं, यहाँ नीरा टंडन इनका नाम है। ठीक है, Neera Tanden. Next, next क्या है? Who among the following is the author of the book Sikkim a history of intrigue and alliance? तो इसके ऑथर कौन है इस बुक के? इनका नाम हो जाएगा प्रीत मोहन सिंह मालिक, मलिक। प्रीत मोहन सिंह मलिक इनका नाम है, Preet Mohan Singh Malik. Next, in, uh, national dengue day ये कब होता है? National dengue day, national dengue day ये कब होता है? ये होता है 17 मई को, 17 मई राइट आंसर है। International invincible gold medal of 2021 has been conferred on dash. 2021 का, 2021 का अंतर्राष्ट्रीय अजय स्वर्ण पदक डैश को प्रदान किया गया है। क्या होगा राइट आंसर? रमेश पोखरियाल निशांक इनका नाम है, ठीक है, रमेश पोखरियाल निशांक। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने मिस यूनिवर्स 2021 का ताज जीता है? निम्नलिखित में से किसने मिस यूनिवर्स 2021 का ताज जीता है? एंड्रिया मेजा जो है इनका नाम है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, Andrea Meza. Next, world AIDS vaccine day ये किस दिन को ऑब्जर्व होता है? ये होता है एटीन्थ मई को, 18 मई को होता है world AIDS vaccine day. Next, who has been appointed as the new company head of Suzuki motorcycle India? Suzuki motorcycle India के नए कंपनी प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? क्या होगा राइट आंसर? संतोषी उचीदा को, उचीदा को जो है नियुक्त किया गया है, option number E. Next, world museum day ये कब होता है? International museum day is observed on, museum day होगा आपका एटीन्थ मई को, एटीन्थ मई को होगा क्या? International museum day. Next है the super computer named Simorgh has been developed by which country recently? तो किस कंट्री ने डेवलप किया है? तो ईरान ने किया है डेवलप्ड। नेक्स्ट है who has been elected the new president of Tibet? Tibet का नया राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है, किसे चुना गया है? क्या होगा राइट आंसर?
पेनपा शेरिंग को जो है यहाँ पर राइट आंसर है, इन्हें नियुक्त किया गया है। Next, the appointment committee of the cabinet headed by the prime minister has given a 1 year extension to Samantha Goyal, he is the chief of dash. तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने सामंता गोयल को एक साल का विस्तार दिया है, ठीक है, एक्सटेंशन दिया है। वो किसके प्रमुख हैं? तो रिसर्च एंड एनालाइजिंग विंग के, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर होने वाला है आपका ए जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, research and analysis wing. Next question पे चले हम लोग। United States Senate confirms dash as the first female army secretary. संयुक्त राज्य सीनेट ने डैश को पहली महिला सेना सचिव के रूप में पुष्टि की है। क्या हो जाएगा, इनका नाम क्या है? क्रिस्टीन वॉर्मुथ जो है इनका नाम है, ठीक है। नेक्स्ट, एमनेस्टी इंटरनेशनल डे ये कब होता है? Amnesty International Day, when was the Amnesty International Day observed? ये होगा 28 मई को, 28 मई Amnesty International. International Day of United Nations Peace Keepers is observed every year globally. तो ये कब होता है? United Nations Peace Keepers is observed every year globally, ये होगा 29 मई को, 29 मई राइट आंसर है। और इसका थीम क्या था? थीम था the road to a lasting peace, ठीक है, leveraging the power of youth and youth for peace and security. Next है who has been appointed as the commerce secretary. वाणिज्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है बी भी सुब्रमण्यम, इनका नाम है। नेक्स्ट, बशर अल असद, ठीक है, Bashar al Assad has been re-elected for the fourth term as the president of which of the following country. Bashar al Assad को निम्नलिखित में से किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चौथी बार फिर से निर्वाचित किया गया है? वो देश है सीरिया, है ना, सीरिया नाम है बशर अल असद।
यहीं के वो बने हैं प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been recently elected as the president of the International Narcotics Control Board? हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? उनका नाम क्या है? जगजीत पवाडिया इनका नाम है, जगजीत पवाडिया। नेक्स्ट क्या है, हाल ही में किस सर, राज्य सरकार ने स्मार्ट किचन योजना शुरू की है? स्मार्ट किचन स्कीम किसने लॉन्च किया है? तो केरल ने किया है। ओके, केरल हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने हाल ही में be with yoga be at home विषय के तहत पांच वेबिनार की श्रृंखला का आयोजन किया है? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने किया है। किस मंत्रालय ने ये किया है? तो आयुष मंत्रालय ने किया है। Who was conferred the President's Award by International Hockey Federation through the 47th FIH Congress? तो सैंतालीसवीं एफआईएच कांग्रेस के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा राष्ट्रपति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? इनका नाम क्या है? वी कार्तिकेयन पांडियन जो है इनका नाम है, है ना, कार्तिकेयन पांडियन इनका नाम है। Next, who among the following has clinched the Geneva Open 2021? निम्नलिखित में से किसने जिनेवा ओपन 2021 जीता है? उनका नाम क्या है? किसने जीत लिया है? तो ये जीता है कैस्पर रूड ने। Casper Ruud option number one correct है। Next, Mohali international hockey stadium, इसका नया नाम क्या है? मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नया नाम क्या है? तो Olympian Balbir Singh senior international hockey stadium, Olympian Balbir Singh senior international hockey stadium, ये नया नाम है मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने गोल्ड स्टीव अवार्ड 2021 जीता है? Which of the following company has bagged the Gold Steve Award 2021? ये हो जाएगा स्पाइस हेल्थ ने, स्पाइस हेल्थ ने जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि director of the Central Bureau of Investigation ये कौन बने हैं? किसे केंद्रीय जांच ब्यूरो का निर्देशक नियुक्त किया है? उनका नाम है सुबोध जायसवाल। सुबोध जायसवाल जो है ये है उनका नाम, Subodh Jaiswal. Next, who among the following has chaired the seventy fourth World Health Assembly? निम्नलिखित में से किसने चौहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा की अध्यक्षता की है?
हर्षवर्धन ने किया है। Seventy fourth world health assembly किसने किया है? हर्षवर्धन ने। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे बड़ा हिमखंड कहाँ स्थित है? Biggest iceberg located, world's biggest iceberg located in, क्या होगा राइट आंसर? वेडेल सी में। ठीक है, ठीक है, वेडल सी यानी कि वेडेल सागर में हुआ है world biggest iceberg located in Weddell Sagar. Next, world thyroid day ये कब होता है? विश्व थायराइड दिवस ये हर साल किस दिन को होता है? तो 25 मई को होता है। ठीक है, 25 मई। नेक्स्ट है, who among the following is the author of the book Nehru Tibet and China? Nehru Tibet and China, इसके ऑथर कौन है? अवतार सिंह बासिन जो है इसका नाम है, इनका नाम है। ठीक है, नेक्स्ट और last question, who has been appointed as the new president of the International Hockey Federation for 3 years till 2024? 2024 तक 3 साल के लिए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? नाम हो जाएगा इनका नरेंद्र बत्रा। ठीक है, नरेंद्र बत्रा जो है इनका नाम है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरीके से मई 2021 का बेस्ट 100 क्वेश्चन कंप्लीट होता है और इसी उम्मीद के साथ कि कल जो है आपका फिर से जून 2021 के बेस्ट 100 CURRENT AFFAIRS के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट। दो तीन इंपॉर्टेंट सूचना, पहला कि इसका पीडीएफ जो है ये आपको कहाँ मिलेगा? नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अगर आप चाहते हैं कि ये 100 क्वेश्चंस का एमसीक्यू के रूप में मॉक टेस्ट के हिसाब से पोर्टल पे टेस्ट देने का, तो आप जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद आप इसको टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, नीचे उसका भी लिंक दिया होगा SSC crackers एप्लीकेशन का। ओके, तो प्रैक्टिस करते रहिए बेस्ट कंटेंट बेस्ट क्वेश्चंस के साथ, SSC Crackers के साथ। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.